जिसमें आपको एक अच्छी रिटर्न मिल सकती है। अब आप बोलोगे सर इसमें स्टॉप लॉस टारगेट क्या रहेगा, किस प्राइस में एंट्री करना है? सबसे बड़ी बात तो किस प्राइस में एंट्री करनी है। तो मेरा जो प्राइस का एंटर होगा वो कुछ अलग है, तो प्राइस का एंट्री मेरे ये होगा, देख लो एक बार। हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। लाया दोस्तों आपके लिए एक और स्टॉक जो मुझे पर्सनली अच्छा लग रहा है for the upcoming month, right. जनवरी और फैब के लिए स्टॉक काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है। तो बेसिकली कंपनी का जो काम है वो हेल्थ से रिलेटेड काम है, मतलब फार्मास्यूटिकल कंपनी है, फार्मा के प्रोडक्ट्स बनाती है। तो डेफिनेटली आप इसको रडार में रख सकते हो नेक्स्ट एक या दो महीने के लिए। ये काफ़ी अच्छा वैल्यूएशन में भी आपको मिल रहा है। देख लेते हैं चार्ट के हिसाब से क्या स्टॉक हमें बाय करके चलना चाहिए और क्या हमारे टारगेट स्टॉप लॉस निकल के आते हैं, और साथ में जानेंगे कि ये स्टॉक फ्यूचर में फ्यूचर में एक मल्टी बैगर हो सकता है। देखेंगे कि इसके प्रॉफिट एंड लॉस कैसे है, शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है और फ्यूचर इसका कैसा रह सकता है। चर्चा करेंगे पूरी के पूरी इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो डेफिनेटली वीडियो को आप अंत तक देख के जाना और अगर कुछ भी अच्छा लगे तो डेफिनेटली वीडियो में लाइक कर देना और वीडियो को शेयर करना ना भूलना। शेयर कर सकते हो व्हाट्सएप में, टेलीग्राम में, ट्विटर में, इंस्टाग्राम में, जहाँ मर्जी आपको शेयर करना, आप शेयर पक्का करके जाना। एटलीस्ट मैं चाहता हूँ जो वीडियोस देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ जो हमारे वीडियोस को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हो, कम से कम दस शेयर कर देना यार, ठीक है, आपसे ही बोल रहा हूँ। तो ये सब करके देना, टेलीग्राम में कर दो, फेसबुक में शेयर करो, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक में शेयर करो। मैं चाहता हूँ आप लोग फेसबुक में शेयर करो। बहुत जल्द मैं फेसबुक का एक, एक पेज इसका बना दूंगा, तो आप वहाँ मुझे टैग कर सकते हो बहुत जल्द। दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों जो स्टॉक का नाम है वो वीबी मेड लैब्स लिमिटेड है। कंपनी एनएससी और बीएसई दोनों में लिस्टेड कंपनी है। तो इसको आप ऑब्जर्व कर सकते हैं क्योंकि देखो आपको पता है कोविड का बहुत ज़्यादा गेम चल रहा है, तो ये स्टॉक कोविड प्ले हो सकता है फॉर द नेक्स्ट मंथ। वैसे तीन चार स्टॉक मेरे रडार में है जो कोविड प्ले अच्छा मुझे लग रहे हैं, लेकिन पर्सनली ये स्टॉक काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, अठारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है अभी। तो ये अठारह रुपये का प्राइस जो है बहुत सस्ता है, बहुत चीप है। मुझे लगता है यहाँ से अठारह रुपये अठारह रुपये का प्राइस एक अच्छा रिटर्न आपको फ्यूचर में दिखा सकता है। मे बी आपको वन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न ये दिखा दे दो से तीन महीने के अंदर, क्योंकि जिस वैल्यूएशन में स्टॉक मिल रहा है बहुत सस्ते में मिल रहा है। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ आप इसको भी रडार में रखो। इसका जो मार्केट कैप है एक सौ बावन करोड़ के आसपास का है। हाई लो अगर आप चेक करोगे तेईस सौ छः रुपये का है, तो ऑलमोस्ट जो स्टॉक है ऑलमोस्ट छः रुपये से अठारह रुपये हो गया, मतलब तीन गुना हो चुका है। तो कुछ ना कुछ तो बात होगी तभी स्टॉक तीन गुना हुआ है। हवा में कोई चीज़ें तीन गुना नहीं हो जाती है, इस बात को आप समझना, राइट। और जो उसका हाई है ट्वेंटी थ्री रुपये के आसपास, ट्वेंटी थ्री आप बोल सकते हो, एक इसका रजिस्टेंस एरिया है, उसके आसपास थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है हमें।
और बुक्स के अकॉर्डिंग दोस्तों काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, राइट। बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। फार्मास्यूटिकल का स्टॉक हो और अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा हो, तो डेफिनेटली इसको डार में रखो। जानेंगे स्टॉक के चार्ट के माध्यम से कि ये स्टॉक कहाँ तक जा सकता है। चार्ट शेयर करने से पहले हम देख लेते हैं इसके प्रॉफिट एंड लॉस की भाई कंपनी प्रॉफिटेबल है या नहीं है, हमें इसको बाय करना है नहीं करना, ये हम जान लेते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट से। तो मैं देखो नेट प्रॉफिट देखते हैं हम सीधा, तो नेट प्रॉफिट देख सकते हो दोस्तों मार्च में इसको इकसठ करोड़ का लॉस था और जून में तेरह करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था और जो सितंबर में उसको चौदह करोड़ का लॉस था। तो कहने का मतलब है कि भाई प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी इतनी अच्छी नहीं लग रही है, ठीक है। लेकिन हाँ, कभी कभार कंपनी को प्रॉफिट हो जाते हैं, जैसे आप देख सकते हो कभी कभार कंपनी को प्रॉफिट हो जाते हैं, लेकिन मोस्टली कंपनी लॉस में रहती है। तो उसका लॉस का एक सिंपल रीज़न दोस्तों ये है कि इसकी सेल्स तो देख सकते हो अच्छी खासी है, पर इसका जो एक्सपेंसेस है ये एक्सपेंसेस के बहुत ज़्यादा है। अगर ये अपने एक्सपेंसेस को काबू कर ले तो डेफिनेटली इसकी जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ हो सकते हैं। लेकिन हाँ, मैं बोलना चाहूँगा कि भाई प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी अच्छी नहीं है बेसिकली। और अब आगे लेके चलते हैं स्टॉक का शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न के बाद स्टॉक का जान लेते हैं। दोस्तों प्रमोटर्स की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखोगे तो बत्तीस परसेंट प्रमोटर्स को होल्ड करते हैं और पब्लिक इसमें बहुत ज़्यादा है, सिक्सटी फोर परसेंट है, पब्लिक सिक्सटी फोर परसेंट है। तो क्या मतलब निकलता है कि दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न स्टॉक का इतना अच्छा नहीं है, तो कंपनी के प्रॉफिट इतने अच्छे नहीं है, तो क्या स्टॉक में हमें पैसा लगाना चाहिए? तो दोस्तों अगर आप कभी भी किसी स्टॉक में पैसा लगाते हो, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगा रहे हो तो आप उसके प्रॉफिट और शेयर होल्डिंग पैटर्न को ज़रूर देखना, राइट। लेकिन अगर आप एक या दो महीने के प्ले के लिए, समझ पा रहे हो, अगर आप एक महीने के ट्रेड के लिए स्टॉक को उठा रहे हो तो उसमें आपको प्रॉफिट देखने की आवश्यकता नहीं होती है, इस बात को ध्यान रख लो। आपको उसमें देखना होता है उसका चार्ट और ये देखना होता है कि कंपनी क्या फ्यूचर में एक दो महीने के अंदर आपको प्रॉफिट देके जा सकती है, हमें बस इतना देखना होता है। क्योंकि दोस्तों देख सकते हो कि अभी कोविड प्ले चलेगा, मतलब फार्मा जो स्टॉक्स है जैसे सिप्ला हो गया, बहुत सारे स्टॉक है, सन फार्मा, डिवीज लैब हो गया, इन सब स्टॉक में काफ़ी अच्छी रैली आएगी। तो उन उन जो रैली को ना ये स्टॉक भी कैचअप करेगा, ये होता ही है। पहले सेक्टर में होता क्या है, सबसे पहले बड़े स्टॉक चलते हैं, उसके बाद छोटे स्टॉक चलते हैं। तो मेरे हिसाब से पहले बड़े स्टॉक्स में रैली आएगी, उसके बाद छोटे स्टॉक्स में रैली आएगी। तो ये जो अठारह रुपये का स्टॉक आपको अभी मिल रहा है, ये डेफिनेटली आपको एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है। तो मेरा तो इसमें इतना रहेगा कि भाई अगर लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को होल्ड करना है, अभी लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अच्छा नहीं लग रहा है, राइट, तो लॉन्ग टर्म के स्टॉक अच्छा नहीं है, लेकिन हाँ नेक्स्ट एक या दो महीने के लिए स्टॉक अच्छा लगता है क्योंकि अच्छा सेक्टर से ही बिलोंग करता है। नेक्स्ट एक दो महीने में एक अच्छी स्टोरी बन सकती है। तो भाई एक दो महीने के लिए स्टॉक को आप होल्ड कर सकते हो। अब होल्ड करना क्यों है, चार्ट के माध्यम से देख लेते हैं एक बार। और एज पर टिकट टैब ये स्टॉक अच्छी एंट्री पॉइंट में आपको मिल रहा है क्योंकि अभी ओवरबोट जोन में नहीं है, तो टिकट टैब के हिसाब से भी आपको सस्ते में मिल रहा है, तो आप बाय करके चल सकते हो। तो बेसिकली जो मेरी रिसर्च होती है वो बिना चार्ट के ख़त्म कभी नहीं होती है। तो चार्ट को एक बार हम देख लेते हैं कि स्टॉक मुझे क्यों अच्छा लगता है चार्ट में।
तो यार दोस्तों देख सकते हो आप वीवी मैट लैब का मैंने वीकली चार्ट खोला हुआ है। आपको अगर इसमें समझ नहीं आ रहा तो आपको समझा देना चाहता हूँ कि बेसिकली स्टॉक में हुआ क्या है। मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ जो मुझे समझ आता है चार्ट में। दोस्तों देख सकते हो कि स्टॉक काफ़ी लंबे समय से एक डाउन ट्रेंड में है, राइट। इसने यहाँ पर एक बेस बनाया, बेस बनाने के बाद ये स्टॉक कंटिन्यू एक अप ट्रेंड में जा रहा है और हायर हाइज का पैटर्न बना रहा है। देख सकते हो लगातार ये हाइज बना रहा है और अपने जो लोज है उसको मेंटेन करते हुए जा रहा है। ये लोज अभी भी ब्रेक नहीं हो रहे और देख सकते हो दोस्तों इसने एक लो यहाँ बनाया है, तो इसके हिसाब से ये डेफिनेटली इस हाई जो आपको दिख रहा है प्राइस एक्शन के हिसाब से डेफिनेटली इसको टेस्ट कर सकता है, जो निकल के आता है पच्चीस से तीस रुपये के आसपास। और अगर आप इसमें देखोगे डेली चार्ट, तो डेली चार्ट में आप देख सकते हो मैंने ये आपको डेली चार्ट में बहुत क्लियर दिख रहा होगा। मैंने ये देख सकते हो ये रजिस्टेंस था, ये रजिस्टेंस के ऊपर इसने क्लोजिंग करी। अब मेरे हिसाब से दोस्तों मेरे जो इसमें टारगेट निकल के आते हैं पैंतीस रुपये तक के टारगेट निकल के आते हैं, लेकिन पैंतीस रुपये के टारगेट आने में कम से कम दो से तीन महीने भी लग सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपको इसको इसी महीने, मेरे हिसाब से आप इसको सिर्फ जनवरी के लिए होल्ड करना अगर करना चाहती हो तो मेरे हिसाब से जनवरी के लिए एक अच्छा स्टॉक ही हो सकता है आप, जिसमें आपको एक अच्छी रिटर्न मिल सकती है। अब आप बोलोगे सर इसमें स्टॉप लॉस टारगेट क्या रहेगा, किस प्राइस में एंट्री करना है। सबसे बड़ी बात तो किस प्राइस में एंट्री करनी है। तो मेरा जो प्राइस का एंटर होगा वो कुछ अलग है, तो प्राइस का एंट्री मेरे ये होगा, देख लो एक बार। तो मेरे हिसाब से चार्ट के अकॉर्डिंग, मेरे हिसाब से चार्ट के अकॉर्डिंग मेरा जो प्राइस का एंट्री होगा इसमें दोस्तों देख सकते हो मैंने कुछ लाइन्स ड्रॉ कर रखी है ताकि आपको आसानी हो जाए समझने में। तो दोस्तों अगर आप करंट प्राइस में एंट्री करते हो अठारह रुपये तीस पैसे में, आप इस प्राइस में एंट्री कर सकते हो, लेकिन इसमें थोड़ा रिस्क है, राइट। अगर आप इस प्राइस में इसको एंट्री करते हो इसमें थोड़ा रिस्क है। अगर आपको सेफ प्ले करना है तो आप वेट करो उन्नीस रुपये पचास पैसे के ऊपर क्लोज़ करने का। जैसे ही ये स्टॉक उन्नीस रुपये पचास पैसे के ऊपर क्लोज़ करे आप इसमें बिड डाल दो और बाय कर लो। मतलब आप हमेशा रोज़ जब भी मार्केट खुले आप मॉर्निंग में एक, एक ऑर्डर प्लेस करो उन्नीस रुपये पचास पैसे के ऊपर। डेफिनेटली उन्नीस रुपये पचास पैसे के ऊपर बाय आप इसको कर सकते हैं, लेकिन जो बंदे रिस्क नहीं ले सकते बिल्कुल भी वो उन्नीस रुपये पचास पैसे के ऊपर इसको बाय करना। और अगर स्टॉप लॉस जो लगाना आपको स्टॉप लॉस लगा सकते हो, ये लो जो लास्ट स्विंग का लो है वो स्टॉप लॉस आपका रहेगा। तो मतलब स्टॉप लॉस आपका निकल के आता है पंद्रह रुपये के आसपास। तो आपके जो टारगेट निकल के आते हैं, जो मेरे टारगेट्स में निकल के आते हैं वो तेईस रुपये, तेईस रुपये, सत्ताईस रुपये और पैंतीस रुपये के टारगेट्स में निकल के आते हैं, ठीक है। बाकी जो भी अपडेट होगा मैं जब खुद इसको बाय करूंगा, मुझे लगता है मैं शायद इसमें बाय करूंगा। एक बात और रिवील कर देना चाहता हूं, मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी बाय नहीं करूंगा, ठीक है। मैं अपना मनी मैनेजमेंट को ध्यान रखते हुए बाय करूंगा, अपने रिस्क को ध्यान रखते हुए बाय करूंगा। मान लीजिए अगर मेरे पास सौ रुपये है तो मैं सौ का सौ रुपये इसमें इन्वेस्ट नहीं करने वाला। अगर इन्वेस्ट में इन्वेस्ट करूँगा तो दस रुपये करूँगा या पाँच रुपये करूँगा, ठीक है। तो मतलब फाइव या टेन परसेंट कैपिटल इन्वेस्ट करूँगा, हंड्रेड परसेंट कैपिटल इन्वेस्ट नहीं करूँगा। इस बात को ध्यान रख लेना। मैं आपको दोबारा रिपीट कर देना चाहता हूँ भाई, देख लो, अगर आप रिस्क ले सकते हो तो अठारह रुपये के आसपास, अगर आप रिस्क टेकिंग प्लेयर हो तो जैसे कल मार्केट खुले अठारह रुपये तीस पैसे के आसपास आप बाय कर सकते हो। अगर आप रिस्क नहीं ले सकते हो, सेफ ट्रेडर हो, तो आप उन्नीस रुपये पचास पैसे के ऊपर इसको बाय करना।
ठीक है। और स्टॉप लॉस लगाओगे आप, स्टॉप लॉस रहेगा आपका पंद्रह रुपये का। और जो टारगेट निकल के आते हैं मैंने आपको बता दिया है तेईस रुपये, सत्ताईस रुपये और पैंतीस रुपये की हमारे टारगेट रहेंगे, ठीक है भाई। बाकी जो भी इसमें अपडेट होगा वो आपको मैं टेलीग्राम के माध्यम से अपडेट कर दूंगा या ट्विटर इंस्टाग्राम के माध्यम से अपडेट कर दूंगा, तो आप मुझे वहाँ डेफिनेटली फॉलो कर लेना। तो भाई अब इस स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए, कंपनी प्रॉफिटेबल है? बिल्कुल नहीं। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न ठीक है, ठीक ठाक है। कंपनी का चार्ट एक दो महीने के लिए बहुत अच्छा लग रहा है। कंपनी का सेक्टर फार्मास्यूटिकल है जो डेफिनेटली नेक्स्ट एक या दो महीने में हॉट सेक्टर रह सकता है, तो आप इसमें डेफिनेटली बाय करके चल सकते हो जिस प्राइस मैंने आपको बोला है, लेकिन अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए बाय करना, ज़्यादा क्वांटिटी मत करना बाय, ठीक है। वीडियो यहाँ तक देखा है तो भाई कम से कम वीडियो में फेसबुक में शेयर कर देना यार, अभी में कम से कम दस शेयर कर दो फेसबुक में यार, अगर अभी तक वीडियो देख रहे हो तो, ठीक है। तो दस तक कम से दस शेयर कर दो यार, करते ही नहीं हो तुम, शेयर करो यार, क्यों नहीं करते। चलो बाय। बाकी आप मुझे नीचे फॉलो कर सकते हो, उसके लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.